हेलो भाइयों, कैसे आप सब। आज का हमारा video है suzuki jimny 2022 top model variant का review. अगर हम गाड़ी के डिज़ाइन की बात करते हैं तो आपको बॉक्सी शेप का यहाँ पे डिज़ाइन देखने को मिलता है। गाड़ी देखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश यहाँ पे नज़र आती है। आपको ये गाड़ी जी वैगन की तरह यहाँ पे देखने को मिलती है। अगर हम गाड़ी के हेडलैम्प की बात करते हैं तो आपको इसमें एलईडी प्रोजेक्टर का यहाँ पे सेटअप देखने को मिलता है। जो इंडिकेटर है वो भी आपको यहाँ पे राउंड शेप में देखने को मिलेंगे। नीचे आपको यहाँ पे फॉग लैंप की प्लेसमेंट भी देखने को मिल जाती है। आप ये यहाँ पे jimny का स्टाइलिश से ग्रिल यहाँ पे देख सकते हैं, जिसके रेडिएटर ग्रिल का डिज़ाइन है वो भी दिखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश यहाँ पे नजर आता है। वहीं पे अगर हम गाड़ी के टायर प्रोफाइल की बात करते हैं तो आपको यहाँ पे one ninety five eighty R fifteen inches के यहाँ पे टायर देखने को मिलते हैं। जो अलॉय व्हील का डिज़ाइन है वो भी दिखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे स्टाइलिश नज़र आता है। इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको यहाँ पे फेंडर पे देखने को मिलती है। जो इसके ओ आर वी एम है वो आपको ग्लोस ब्लैक फिनिशिंग के साथ यहाँ पे देखने को मिलते हैं। जो गाड़ी के डोर ओपनर हो आपको बॉडी कलर ही यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अगर हम गाड़ी के फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो आपको गाड़ी में 40 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। अगर हम गाड़ी के डायमेंशन की बात करते हैं तो जो आपको गाड़ी ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलती है दो सौ दस एम एम। वहीं पे अगर हम इसकी लेंथ की बात करते हैं तो आपको three point six four five M M गाड़ी की लेंथ देखने को यहाँ पे मिल जाती है। अगर हम गाड़ी के रियर प्रोफाइल की बात करते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पे jimny की बैजिंग देखने को मिल जाती है। उसके नीचे आपको ऑल ग्रिप की बैजिंग यहाँ पे देखने को मिलती है। नीचे की बात करते हैं तो आपको गाड़ी में यहाँ पे टेल लाइट का ऑप्शन देखने को मिलता है। उसी के साथ साथ आपको यहाँ पे पार्किंग सेंसर और कैमरे की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है। ये आप यहाँ पे गाड़ी का स्पेयर व्हील चेक कर सकते हैं। उसी के साथ साथ आपको गाड़ी में वॉशर, डिफॉगर और रियर वाइपर का भी फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जो आपकी एंटीना की प्लेसमेंट देखने को मिलती है वो यहाँ पे राइट कॉर्नर में देखने को मिल जाती है। चलिए अब इसके बूट को ओपन करते हैं और आपको बूट स्पेस के बारे में बताते हैं। अगर हम इसके बूट स्पेस की बात करें तो आपको यहाँ पे 80 लीटर का बूट देखने को मिलते हैं, जो कि आपका है तो वैसे नेग्लिजिबल, आप थोड़ा मोटा इसमें सामान रख सकते हैं। देख लो आपको, अगर आपको इसमें सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट का भी फीचर यहाँ पे देखने को मिलता है। आप सीट फोल्ड करके अपना स्पेस को बढ़ा सकते हैं। चलिए इसके बूट को क्लोज़ करते हैं और आपको इसके सेफ्टी फीचर्स के बारे में बताते हैं। सेफ्टी की बात करें तो आपको गाड़ी में इसमें दो एयर बैग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। उसी के साथ साथ आप अगर हम इसके ब्रेकिंग फीचर की बात करते हैं तो आपको इसमें A B S, E B D, brake assist और ट्रैक्शन कंट्रोल जैसे फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अगर हम गाड़ी के इंजन की बात करते हैं तो आपको यहाँ पे 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर इंजन देखने को मिलता है, जो कि आपकी पावर प्रोड्यूस करता है एक सौ दो बी एच पी की, और जो आपको गाड़ी से टॉर्क देखने को मिलता है एक सौ तीस न्यूटन मीटर का। आपको गाड़ी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ यहाँ पे देखने को मिलती है, जो कि आपको ऑल व्हील ड्राइव फीचर के साथ आपको गाड़ी देखने को मिलती है। वहीं पे अगर हम इसकी जीरो टू हंड्रेड किलोमीटर की स्पीड की बात करते हैं तो आपको फिफ्टीन पॉइंट फाइव सेकंड में ये स्पीड गेन कर लेती है, जो कि काफ़ी क्विक है।
चलिए अब गाड़ी के अंदर चलते हैं और आपको गाड़ी के अंदर के फीचर्स के बारे में बताते हैं। सबसे पहले अगर हम इसके अंदर की बात करते हैं तो आपको ऑल ब्लैक कलर का interior देखने को मिलता है। वहीं पे अगर हम इसके स्टीयरिंग व्हील की बात करते हैं तो आपको काफ़ी लेदर फिनिशिंग के साथ काफ़ी स्टाइलिश स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलता है, जिसमें आपको क्रूज़ कंट्रोल के फीचर, वॉल्यूम अप डाउन के कंट्रोल यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। वहीं पे अगर हम गाड़ी की मीटर की बात करते हैं तो मीटर भी आपको यहाँ पे राउंड शेप में देखने को मिलता है, जो कि आपका एनालॉग मीटर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सेंटर में आपको इसमें डिस्प्ले का भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। जो इसका एसी वेंट्स का डिज़ाइन है वो भी दिखने में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे स्टाइलिश नज़र आता है। आपको राउंड शेप में यहाँ पे एसी वेंट्स का डिज़ाइन देखने को मिलता है। अगर हम इसके टच स्क्रीन की बात करते हैं तो आपको यहाँ पे एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले के साथ यहाँ पे टच स्क्रीन देखने को मिलती है। जो नीचे एसी वेंट्स का डिज़ाइन है वो भी काफ़ी यूनिक है। आपको गाड़ी में ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी का भी फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अगर हम इसके नीचे स्विचेस की बात करते हैं तो आपको यहाँ पे traction control, hill descent control, इनके फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अगर हम नीचे आपको यहाँ पे फ़ोन रखने का स्पेस देखने को मिल जाता है और उसी के साइड में आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट का भी फीचर यहाँ पे देखने को मिलता है। गियर नॉब का आप डिज़ाइन यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी यहाँ पे देखने को मिलती है। उसी के नीचे की बात करें तो आपको ऑल व्हील ड्राइव के लिए भी यहाँ पे गियर नॉब देखने को मिल जाता है, जो कि आपका फोर बाई फोर के लिए यूज़ किया जाता है। यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक की प्लेसमेंट देखने को मिलती है। उसी के साइड में आपको यहाँ पे कप होल्डर और रियर कप होल्डर की प्लेसमेंट यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अगर हम को ड्राइवर साइड की बात करते हैं तो आपको यहाँ पे हैंडल देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपका फ़ोन रखने के लिए स्पेस भी यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर हम इसके ग्लोव बॉक्स के साइज़ की बात करें तो आपको यहाँ पे डिसेंट अमाउंट का ग्लोव बॉक्स का साइज़ देखने को मिलता है। वहीं पे अगर हम इसके को ड्राइवर साइड की बात करते हैं तो आपको वैनिटी मिरर का प्लेसमेंट यहाँ पे देखने को मिलती है। सेंटर में आपको यहाँ पे लाइटिंग की प्लेसमेंट देखने को मिलती है और आपको को ड्राइवर साइड और ड्राइवर साइड दोनों साइड आपको यहाँ पे मिरर की प्लेसमेंट देखने को मिलती है। अगर हम इसके डैशबोर्ड की बात करते हैं तो आपको यहाँ पे हार्ड प्लास्टिक का यूज़ देखने को मिल जाता है। जो प्लास्टिक की क्वालिटी है वो आपको यहाँ पे ठीक ठाक ही देखने को इसमें मिल जाती है, क्योंकि आपको टेक्सचर के साथ यहाँ पे देखने को मिलती है। चलिए अब गाड़ी के रियर में चलते हैं और आपको रियर की गाड़ी के स्पेस और कंफर्ट के बारे में बताते हैं। वहीं पे आपको इसमें सबसे पहले सीट को आगे करना पड़ेगा ऐसे फुल्ली, और आपको ये सीट स्लाइड करके इसमें एंट्री करनी पड़ेगी। जो गाड़ी की एंट्री हो इसमें काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाती है क्योंकि गाड़ी में स्पेस की भरपूर मात्रा में कमी है। और इसमें अगर मैंने रियर में बैठ के जो एक्सपीरियंस किया वो आपको बताता हूँ। गाड़ी में स्पेस की बिल्कुल भी यहाँ पे कमी ही कमी है, इसमें स्पेस बिल्कुल भी नहीं है गाड़ी में। यहाँ पे इसकी साइड की बात करते हैं तो आपको इसमें आग बुझाने का भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और मैं आपको इस साइड आके दिखाता हूँ इसमें गाड़ी में कितनी स्पेस की कमी है। मेरे पैर इसमें कम्प्लीटली टच हो जा रहे हैं। और ये सीटें इसमें जो बच्चों के लिए बनाई गई हैं, देख लो आप कितना टाइट स्पेस है गाड़ी में।
और अगर हम इसके साइड की बात करते हैं तो साइड में आपको यहाँ पे मिरर देखने को मिलता है जो कि काफ़ी बड़ा देखने को मिलता है। रियर में आपको गाड़ी में सीट बेल्ट का फीचर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। उसी के साथ ही आपको गाड़ी में यहाँ पे हाथ रखने के लिए भी स्पेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर रियर की सीट से फ्रंट डैशबोर्ड का ओवरऑल लुक चेक कर सकते हैं। आपको गाड़ी है जो ऑल ब्लैक कलर के interior के साथ देखने को मिलता है। चलिए अब गाड़ी के बाहर चलते हैं और आपको गाड़ी के बाहर के फीचर्स के बारे में बताते हैं। वहीं पे अगर हम गाड़ी के ओवरऑल interior के बारे में बात करें तो गाड़ी में स्पेस तो देखो बिल्कुल भी नहीं था। जो उसकी सीटें थी उसका कंफर्ट ठीक ठाक ही था। आपको गाड़ी में फैब्रिक सीटें यहाँ पे देखने को मिलती है जो कि आपका नॉर्मल मैनुअल सीट है। अगर हम गाड़ी के कलर ऑप्शंस की बात करते हैं तो आपको गाड़ी में आठ कलर देखने को मिलते हैं जो कि आपका yellow, blue, green, black, medium grey, silver और वाइट। वहीं पे अगर आपको गाड़ी में यहाँ पे वॉशर की प्लेसमेंट भी देखने को मिल जाती है। अगर हम इसके इंडिया लॉन्च की बात करते हैं तो आपको गाड़ी इस यहाँ पे जून जुलाई के आसपास यहाँ पे लॉन्च हो जाएगी। अभी ये गाड़ी इंडिया में लॉन्च नहीं हुई है। मेरा जो इस गाड़ी बनाने का मेन पर्पज़ था जो कि jimny ने बहुत हाइप बनाई हुई है उस गाड़ी के बारे में आपको जल्द से जल्द बताने का। जो इसकी अभी दुबई में प्राइस रखी हुई है वो इसकी पंद्रह से बीस लाख रुपए रखी गई है। अगर ये इंडिया में भी इस प्राइस रेंज के साथ आती है तो आपको इस, इस गाड़ी को बहुत ही ज़्यादा टफ कंपटीशन देखने को मिलता है, क्योंकि इस रेंज में बहुत अच्छी अच्छी गाड़ियाँ यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। तो सुजुकी को बहुत ही अच्छा प्राइस रखना पड़ेगा इंडिया के लिए अगर उसको इंडिया में jimny को सक्सेसफुल करना है तो।
उसी के साथ साथ अगर हम गाड़ी के क्रैश टेस्ट रेटिंग की बात करते हैं तो आपको गाड़ी यहाँ पे यूरो एन कैप में गाड़ी ने थ्री स्टार की सेफ्टी रेटिंग स्कोर की है। भाई यहाँ तक था हमारा suzuki jimny 2022 वेरिएंट का review. अगर आपको हमारा video पसंद आता है तो video को लाइक करें, channel को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए channel पे ऐसी नई नई video लाते रहेंगे, इसलिए channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। अगर आपका video या गाड़ी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ हमें comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताइएगा। video पूरा देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.